नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए बकुल कथा का दसवां अध्याय। बकुल कथा से संबंधित सारे अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। इसके अलावा अन्य कहानियों और उपन्यासों का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। अब आगे। नहीं, इस युग में युग का कोई स्पष्ट अवयव ढूंढे नहीं मिलता। कहीं वह खौफनाक संहार की मूर्ति लेकर क्षण क्षण युगों से संचित संस्कारों को चूर चूर करके उड़ा देता है, उड़ा देता है चिरंतर मूल्य बोध, अभ्यस्त ध्यान धारणा के अवलंबन को। और कहीं वह आदिकाल की उस बुढ़िया सा है जो आज भी बहुतेरे संस्कारों से भरी झोली कंधे पर लिए जमी बैठी पाप पुण्य भला बुरा इहलोक परलोक का चीर आचरित लगान दिए जा रही है। इसलिए इस युग के मानस लोक में सत्य का चेहरा भी अस्थिर और अस्पष्ट है। हिलते हुए दर्पण में प्रतिबिंब की तरह वह चेहरा कभी कंपित, कभी विकृत, कभी द्विधाग्रस्त और कभी असहाय सा है। आंधी से उजड़े घोंसले से के पंछी सा मानो डैने फड़फड़ाते हुए चक्कर काटता हुआ मर रहा है। अभी भी यह नहीं तय कर पा रहा है कि आंधी के थम जाने पर पुराने बसेरे को कहीं ठीक ठाक करके रह लेगा या किसी नए पेड़ पर नया नीड़ बनाएगा, किंतु यह आंधी थमेगी? टूटन की आंधी बिना तोड़े फोड़े, बिना तहस नहस किए रुकती है? वह क्या उस आदिकाल की बुढ़िया को जड़ से उखाड़कर फेंके बिना छोड़ती है? थमती है शायद, शायद शायद छोड़ती है। जैसे कहीं कोई रफा दफा हो जाता है, वैसे में वह बुढ़िया नहीं भी दिखाई दे, जड़ माटी के नीचे रह जाती है। वह चुपचाप अपना काम किए जाती है। इसलिए विश्व विनाश के इस युग में भी महात्मा और महाराज की संख्या बढ़ती ही जा रही है, बढ़ते ही जा रहे हैं भाग्य गणना कार्यालय और ग्रह शांति रत्न कवच। इसलिए जब साम्य, मैत्री और स्वाधीनता की जय जयकार से आकाश पताल कांप रहे हैं, तब भी केवल चमड़े के रंग के तारतम्य के बहाने आदमी आदमी की खाल उधेड़ता है। और जब मनुष्यों का एक दल चांद पर पहुंचने के लिए आकाश की परिक्रमा कर रहा है, तो दूसरा दल एक दल सभ्यता के सारे पथों को की परिक्रमा कर चुका कहकर फिर गुफा की ओर जाना चाह रहा है। एक सांस में इतना बोलकर वक्ता एक बार रुके, सामने की ओर देखा। बहुत अधिक और अच्छी सीटों वाला सुंदर विराट हॉल। सभा के आयोजक ने मोटी रकम की दक्षिणा और अथक धरना देकर एक शाम के लिए सांस्कृतिक अनुष्ठान और साहित्य सम्मेलन के लिए इस हॉल को लिया था। उसी उद्देश्य से कुछ दिन पहले से ही प्रचार कार्य चल रहा है। अभिनव सांस्कृतिक अनुष्ठान और साहित्य सम्मेलन।
आइए अग्रिम टिकट लीजिए, पच्चीस रुपया, दस रुपया और पाँच रुपया। दो रुपये का टिकट समारोह के दिन ही हॉल में बिकेगा। और एक घोषणा इस आयोजन से हुई, आमदनी का एक तिहाई दुख निवारण समिति को दे दिया जाएगा।
आदमी पर्याप्त परिणाम में हृदयवान है, यह टिकट लेने के प्रबल आग्रह से ही प्रमाणित हो चुका। तीन दिन पहले ही ऊंचे दाम के टिकट समाप्त। हॉल में बेचने की योजना की निर्बुद्धिता से परेशान आयोजक गण को पुलिस की शरण लेने को मजबूर होना पड़ा। दुखी व्यक्तियों के लिए प्राण रोता नहीं तो इतना होता। निंदक लोग शायद और कुछ कहेंगे, किंतु निंदक क्या नहीं कहते। दूसरी ही बात कहना तो उनका पेशा है। खैर, दुखियों के लिए या दुर्बलों के लिए टिकट सब बिक गए। यह खबर ढोल पीटकर प्रचारित भी कर दी गई। लिहाजा यह उम्मीद करना असंगत नहीं कि सामने की कतारबद्ध सीटों का रूप खासा भरा पूरा और जमा हुआ होगा, मगर वह भरा भराया रूप कहाँ कहाँ है वह परिपूर्णता का समारोह? आज के सम्मेलन के प्रधान वक्ता के प्राध्यापक चक्रपाणि चट्टोपाध्याय, इसलिए भाषण के बीच में दम लेकर एक बार उन्होंने हॉल के अंतिम छोर तक ताक कर देखा। ना, आदमी नहीं है, सिर्फ झकमकाती गद्दीदार कुर्सियां, कीमती कुर्सियां शून्य हृदय में से प्रतीक्षा की घड़ियां गिन रही हैं। केवल सामने की कई कुर्सियां जिन पर अतिथि की छाप लगाई हुई थी, कुछ विशिष्ट अतिथियों को हृदय में धारण किए बैठे थे। इन लोगों को शायद गाड़ी से लाया गया था, इसलिए ये सभा की शोभा होकर बैठने को विवश थे। इनमें से कई जाने माने पत्रकार थे, बाकी सब विशिष्ट नागरिक। ये ये लोग सभा में उपस्थित थे कहकर अखबार में जिनके नामों का उल्लेख होता है, ये वही थे। चक्रपाणि बहुतों को अच्छी तरह पहचानते हैं, बहुतों की सूरत पहचानते हैं, किंतु इनमें से कोई तो नवयुग के वाहक नहीं लग रहे हैं। फिर चक्रपाणि युग की वाणी किसे सुनाए, जो कि उनके भाषण का विषय निर्धारित कर दिया गया था। युग के साहित्य में सत्य। सच पूछिए तो इस शीर्षक का वास्तविक अर्थ उन्हें वैसा प्रांजल नहीं लगा। खूब अच्छी तरह से समझ नहीं सके कि इस शब्द में से आयोजकों ने असल में क्या समझाना चाहा, या तीन चार बड़े बड़े साहित्य महारथियों को बुलाकर उनसे क्या सुनना चाहा है। प्राध्यापकों को अब लेकिन भाषण में कठिनाई नहीं होती कि जिस किसी भी विषय पर वे घंटों भाषण भी दे सकते हैं। और फिर चक्रपाणि सिर्फ प्राध्यापक नहीं, प्राध्यापक साहित्यिक है। पौढ़त्व छूने छूने जैसी उम्र, छात्रों में लोकप्रिय और पाठकों की दुनिया में आज भी चमकते हुए नायक। अति आधुनिक के कल कल्लोल में भी चक्रपाणि की जय जयकार अटूट है। कम से कम उनकी पुस्तक की बिक्री की संख्या तो देखकर यही लगता है। परंतु भाषण मंच पर खड़े होने पर भक्तों की यह अगणित संख्या क्यों नहीं दिखाई देती? गिने चुने कई परिचित मुखड़ों के पीछे रिक्तता का अंधकार क्यों? हालांकि उन कुरीतियों के न्यायोचित मालिक हैं, आए भी हैं वे। केवल झूठ मूठ का कुछ भाषण सुनने के डर से वे हॉल के बाहर इधर उधर घूम रहे हैं, मताल मुड़ी या आइसक्रीम खा रहे हैं, गप मार रहे हैं। और भी आकर्षण है, गायक गायिकाओं के साथ कुछ नायक नायिकाओं के भी नामों की घोषणा की गई है।
जिन लोगों ने दुखियों के कार्य के लिए बिना कुछ किए श्रमदान करने की स्वीकृति दे दी, वे केवल अभिनय ही नहीं करते, कंठ संगीत में भी सक्षम है। यह उनके सामने बैठकर स्पष्ट देखा जाएगा। अब बात यह है कि आखिर में वे नायक नायिकाएं आकाश मार्ग से उड़कर तो मंच पर आएंगे नहीं, उन्हें गाड़ी से उतरकर सदर रास्ते से ही आना पड़ेगा। उस अनोखे दृश्य का दर्शक होने के सौभाग्य से अपने को वंचित करना चाहे ऐसा मूर्ख कौन है? उनके आने पर उल्लास ध्वनि के साथ भीतर जाया जाएगा। टिकट में सीट नंबर लिखा है, फिक्र ही क्या है। पहले वक्ता चक्रपाणि विशेष बुद्धिमान होते हुए भी स्थिति को ठीक से हृदयंगम नहीं कर सके। उतने बड़े हॉल को खाली देखकर आयोजक से क्षुब्ध होकर पूछा था, मैं शुरू तो करूं पर सुनेगा कौन, ये खाली कुर्सियां? अजी सर अभी आ जाएंगे सर सब, आयोजक ने विनयपूर्वक कहा। किंतु उस आश्वासन पर चक्रपाणि भरोसा नहीं कर सके, इसलिए उन्होंने फिर कहा, और कुछ देर तक इंतजार किया जाता तो ठीक नहीं था। यह सुनकर संस्था के सचिव और सह सभापति हाँ हाँ कर उठे। और देर करने से तो नहीं चलेगा सर, आप चार महानुभावों के भाषण समाप्त होते होते ही सभा के बारह बज जाएंगे। मतलब तभी सभी तो सर शुरू किया तो फिर रोके कौन? आप ही भाषण को थोड़ा बहुत सुनने लायक है, बाकी सब तो। चक्रपाणि के नज़दीक साहित्यकार मानस हलदार भी बैठे हैं। वे एक विशिष्ट साप्ताहिक के संपादक भी हैं। भाषण देने की आदत नहीं है, इसलिए फुल स्केप कागज के दोनों ओर बहुत ही छोटे छोटे अक्षरों में अपना भाषण लिखकर ले आए थे। उस खुश करते हुए बोल उठे, आपके कार्ड में तो समय छः बजे का है, पौने सात बज गए हैं अभी तो। बात यह है सर, सचिव ने हाथ रगड़ते हुए सफाई दी, ये आर्टिस्ट लोग बड़ी देर कर देते हैं ना, और टिकट को इतनी बिक्री तो उन्हीं लोगों के नाम पर हुई, पैसे खर्च करके साहित्य सुनने को कौन आता है कहिए। ना ना, उसने साहित्य साहित्यकारों की अवमानना के ख्याल से ऐसा नहीं कहा था, निहायत ही सीधेपन में सहज बात सत्य कह बैठा। दबे हुए क्रोध से मानस हलदार ने पूछा, तो यह साहित्य सम्मेलन का नाटक किस लिए? उसने इस प्रश्न के उत्तर में सरलता की पराकाष्ठा दिखाई और दबे स्वर में कहा, ठीक कहा आपने, मगर बात यह है कि आयोजन के खर्च के लिए एक सोवेनियर तो निकालना ही पड़ता है और उसमें नामी लेखकों की रचनाएं नहीं रहने से विज्ञापन नहीं लगता। सो समझ ही सकते हैं, आपसे रचना लें और आपको बुलाए नहीं, ये कैसा लगेगा। इसलिए आप गौर से देखें, जिनकी रचनाएं ली गई हैं चुन चुन कर केवल उन्हीं लोगों को बुलाया गया है। नहीं तो साहित्य पर बकवास सुनना किसे अच्छा लगता है। अपने देश में बातें तो बहुत हुई, काम जैसा काम कुछ नहीं हुआ, सिर्फ बातों की फुलझड़ी। उस छोकरे ने खुद भी बहुत अच्छी अच्छी बातें सीखी हैं। इसका परिचय देने के लिए उसने स्वयं फुलझड़ी छोड़ी। देश जा कहाँ रहा है कहिए, रुचि नहीं रही, सभ्यता नहीं, सौंदर्य बोध नहीं, गंभीरता नहीं, चिंता नहीं, बस बातों का प्रवाह। इसलिए हमारे शशांक दा ने कहा है, सर भाषण संक्षिप्त ही दे। उन्होंने बड़े मजे की बात कही। छोकरे ने दांत निपोर कर निःशब्द हंसी हंसकर कहा, भाषण छोटा नहीं होने से श्रोतागण उब जाते हैं और आर्टिस्टों का नखरा तो जानते ही हैं। कुछ देर बैठना पड़ा तो कहेंगे और जगह जाना है और कहकर चल देंगे। एक मशहूर गायिका, वह तो गाने के समय सभा में किसी के चूं करते ही उठकर चली जाती है, आखिर शिल्पी है, बड़ी मुंडी है। विचलित हंसी हंसते हुए छोकरे ने कहा, अंत तक रुकेंगे तो सर, कलाकारों को अंत में ही रखा जा रहा है। किंतु तुम लोगों की सभानेत्री आ गई हैं सर, महिला हैं तो क्या है, समय की बड़ी पाबंद है। उन्हें कॉलेज की लड़कियां ऑटोग्राफ लिए घेरे हुई हैं, विंग्स के उस तरफ। वे आकर बैठ जाएंगी, आप शुरू कर दीजिए। चक्रपाणि ने ऊब कर कहा, ऐसा भी होता है? सभा का आखिर एक कायदा कानून तो है। आप कह तो रहे हैं सर, इधर हमारा मिनट मिनट मीटर उठ रहा है। मीटर उठ रहा है? अध्यापक साहित्यकार ने भयभीत होकर इधर उधर ताका। मीटर उठ रहा है? काहे का मीटर? जी इस हॉल का। अपनी फुसफुसाहट के बीच में ही जरा ऊंची हंसी हंसकर छोकरे ने कहा, बहुत खुशामद के बाद कंसेशन पर भी पाँच सौ, शाम के पाँच बजे से रात के दस बजे तक, दस के बाद फिर घंटा से सौ रुपये अतिरिक्त। आप ही कहिए, मीटर कहकर कोई गलती की? आप लोगों की साहित्यिक बकबक खत्म होने से पहले ही कोई आर्टिस्ट पहुंच गया तो क्या हाल होगा? छोकरा कभी चक्रपाणि का छात्र रहा था। यह सुर इसलिए था, पर शिशु सुलभ सरलता किंतु मूछ दाढ़ी वाले लंबे चौड़े अपने इस छात्र को देखकर चक्रपाणि की स्नेह धारणा उमड़ उठी। ऐसा नहीं लगा। उन्होंने नीरस गले से पूछा, क्यों, क्या हाल होगा? क्या होगा यह मैं आपको क्या समझाऊं सर? समय बर्बाद होने से दर्शक बिगड़ उठेंगे। दिन समय कैसा आ गया है देख रहे हैं ना। लीजिए सभा नेत्री आ गई, अब क्या है? अब क्या? माइक के पहले बलिदानी चक्रपाणि चट्टोपाध्याय ने युग साहित्य में सत्य विषय पर आलोचना शुरू कर दी। बोल तो रहे थे पर बार बार सामने की खाली कुर्सियों की पांत की ओर ताक रहे थे और सोच रहे थे, तो क्या इस युग का स्पष्ट चेहरा इस सूने प्रेक्षागृह जैसा ही होगा? लेकिन ऐसा सोच रहे थे इसलिए रुके जा रहे थे, सो नहीं। सिर्फ एक ही बार रुके थे, फिर कहते चले गए। शिल्पी, साहित्यिक, कवि, बुद्धिजीवी, चिंतक, इन सब के लिए इसलिए आज संकट का समय है। वे भी आज द्विधाग्रस्त हैं। वे क्या चीर आचरित संस्कार में ही डूबे रहकर परंपरागत क्रम से सृष्टि करते जाएंगे या नई नई परीक्षाओं में पढ़कर नए सत्य का उद्घाटन करेंगे? सबके सामने आज यही प्रश्न है। दो युवक धीरे से पीछे की पंक्ति में आ बैठे। एक ने धीमे से हंसकर दूसरे से कहा, ले हलवा, ये सत्य कौन सी अजीब चीज है, बता तो सही। ये बाबा लोग सत्य सत्य करके सिर पीट कर मरते क्यों हैं? शायद इसलिए कि बच्चों का अपना सारा कुछ क्रमशः मिथ्या जो होता जा रहा है। धत तेरे की, इतनी देर के बाद अंदर आया तो भी बैठे बैठे भाषण सुनना होगा। ये आयोजक लोग मधु परोसने से पहले थोड़ा थोड़ा नीम का काढ़ा क्यों पिलाते हैं? अजी यही फैशन है। और चक्रपाणि बोलते ही जा रहे थे। तो इस युग में किसके नाम से अभिहित करें? जो युग तीली तीली ढूंढ रहा हो, कसौटी पर परख रहा है, अभ्रांत सत्य कहाँ जो मनुष्य की मिथ्या के बंधन से मुक्त करता है? फिर वही सत्य। यह काला दुबला पतला सा जवान सफेद दांत निकालकर हंसते हंसते धीमे से बोला, सत्य मर गया दादाजी, उसे खोजते फिरना बेकार है। और चक्रपाणि अच्छा बोल रहे थे, फिर भी दूसरे वक्तागण रह रहकर घड़ी देख रहे थे।
मानस हलदार मुंह बनाकर जेब में हाथ डालकर अपने लिखित भाषण का अवलोकन कर रहे थे, बुदबुदा रहे थे, ना, इसने तो अकेले ही सबका बारह बजा दिया। आयोजकों की प्रत्येक वक्ता का समय निर्धारित कर देना चाहिए था। विदेशों में तो ऐसा नहीं होता, घड़ी की सुई देखकर काम, और अपने देश में हम्म, आयोजकों को लेकिन यह समझ है। एक ने पीछे से आकर कहा, थोड़ा संक्षेप सर। संक्षेप में? क्षुब्ध होकर चक्रपाणि ने सामने की ओर ताका। दो चार करके लोग आकर बैठने लगे और अभी तो भाषण की भूमिका ही बांधी गई है, इतने में ही संक्षेप। लेकिन वह बिगड़ेल नहीं, बल्कि कुछ कौतुक प्रिय हैं, इसलिए कौतुक में एक तीखा मंतव्य करके उन्होंने भाषण का उपसंहार कर दिया। परंतु उनका वह बुद्धि दीप्त तीखा मंतव्य पानी में ही आ गया। बाहर से एक हर्ष कोलाहल अंदर आया। आ गए, आ गए। कौन आ गए जिनके लिए ऐसा तुमुल हर्ष हो रहा है? आह, पूछने की क्या बात है, उन्हें कौन नहीं पहचानता है। वह आ गए। पीछे पीछे उनका तबलची, उसके बाद और एक नायक, उसके बाद एक नायिका। कहने की जरूरत नहीं, इसके बाद साहित्य पर भाषण नहीं चल सकता। मानस हलदार, शीतेश बागची, सभा नेत्री अनामिका देवी ने नितांत अवांछित अतिथि की तरह संक्षेप में अपना भाषण खत्म कर दिया। मंच में के अधिपति उन उपसभापति महोदय ने जोरदार स्वर से घोषणा की, साहित्य सभा समाप्त हुई, अब हमारा सांस्कृतिक अनुष्ठान आरंभ होगा, कृपया शांत रहें। परंतु कांपते हुए पर्दे के सामने शांत कौन रह सकता है? उत्सुकता से डोलते मन का मृदु गुंजन साफ सुनाई पड़ा। गद्दी मिल जाए तो कोई मियाँ नहीं छोड़ना चाहता। उनकी प्रतिज्ञा ही होती है, अंत अंत तक उससे चिपके रहेंगे। भाषण सुनने में मुझे उन गद्दी से चिपकने वालों की याद आ जाती है। आह, समझते क्यों नहीं, कौन कितना बड़ा पंडित है, इसमें चिंतन शक्ति है, समझने की कोशिश नहीं करते। पर्दे के पीछे अपने जूता खोजते हुए अध्यापक साहित्यिक ने शुद्ध हंसी हंसते हुए कहा था, अब तक असांस्कृतिक की महफिल चल रही थी, अब सांस्कृतिक अनुष्ठान शुरू हो रहा है। देश में संस्कृति की अच्छी खासी एक प्रांजल परिभाषा निकली है। क्यों अनामिका देवी? अनामिका देवी की चप्पल जगह पर ही थी, अतः उन्होंने आत्मस्थ गले से कहा, वही तो देखती हूँ, वही हैरान होती हूँ कि इस नई व्याख्या का व्याख्याकार कौन है। और कौन, ये फंक्शनबाज। मानस हलदार के जूते मंच पर चढ़ने की बांस की सीढ़ी के नीचे घुस गए थे। उन्हें निकालते हुए उनके चेहरे पर बल देकर कहा, इन फंक्शन बाजों ने देश को चौपट कर डाला। हम लड़कों से क्या पार पा रहे हैं अपने बाद की पीढ़ी से? या तो पॉलिटिक्स या फंक्शन, कोई ऊंचा विचार नहीं, कोई ऊंचा आदर्श नहीं, कोई स्वस्थ कर्मशीलता नहीं, केवल ओसारे की अड्डेबाजी। अनामिका देवी ऐसे प्रबल तर्क में करने से डरती हैं, जानती हैं इनका असली हथियार प्राबल्य है, इसलिए वहाँ उनकी हार है। वे उनके प्रश्न पर सिर्फ मुस्कुराई। जवाब मन में चक्कर काटता ही रहा। आयोजकों ने अपनी साहित्य सभा के मुख्य अतिथि और अध्यक्षता को सम्मान के साथ टैक्सी पर बिठा दिया। गाड़ी पर रख दी उनकी माला और गुलदस्ता। उसके बाद हाथ जोड़कर बोले, बड़ा कष्ट हुआ आप लोगों को।
ऐसा कहना चाहिए इसलिए क्या, वरना मन से तो जानते हैं कष्ट किस बात का। गाड़ी से ले आए, गाड़ी से विदा कर दे रहे हैं। इसके अतिरिक्त उन्हें मंच दिया, माइक दिया और इतने लोगों के सामने अंट संट बोलने का मौका भी दे दिया। ये दो तीन घंटे तो तुम लोगों के आराम से कष्ट कष्ट जो हुआ तो वो हम लोगों का हुआ। बेटी का ब्याह का भार जैसा लिए हम तुम्हारे यहाँ बार बार दौड़ते रहे, सिर पर उठाकर ले आए और कंधे पर बिठाकर पहुंचाने जा रहे हैं। फिर भी सौजन्य का तरीका, इसलिए हाथ मलते हुए बोले, बड़ा कष्ट हुआ आप लोगों को। ये लोग भी सौजन्य के तौर तरीके से अनभिज्ञ नहीं थे। कहा, अरे कष्ट काहे का, बड़ी खुशी हुई। हम लोगों से काफ़ी भूल चुकी हुई, क्षमा कीजिएगा। छी छी, यह क्या, ऐसा कहकर शर्मिंदा ना करें। अच्छा नमस्कार, आएंगे आपके पास। यह बात मानस हलदार के लिए कही गई क्योंकि वह साप्ताहिक के संपादक हैं। नमस्कार। गाड़ी किसी की अपनी रही होती तो यह शिष्टाचार कुछ देर और चलता। टैक्सी ड्राइवर की हड़बड़ी से जल्दी ही चुक गया, टैक्सी चल दी। पीठ टेक कर अध्यक्षता अध्यक्षा अनामिका देवी और उद्घाटनकर्ता मानस हलदार आराम से बैठ गए और मुख्य अतिथि चक्रपाणि चट्टोपाध्याय उन्हें इस सौजन्य विनिमय की बला नहीं सुहाती। एक ही गीत सुनकर वह अपनी गाड़ी से घर चले गए। ये दोनों गाड़ी विहीन थे और एक ही तरफ रहते थे, इसलिए एक ही गति थी दोनों की। मानस हलदार का लिखित भाषण अनपढ़ा ही जेब में पड़ा रह गया। समय की कमी के कारण थोड़ा बहुत कुछ बोलकर बारी पूरी करनी पड़ी, नहीं पढ़ पाने का शोक था। हालांकि वह एक साप्ताहिक के संपादक हैं, उनका परिश्रम बेकार जाने का नहीं। स्वनाम बेनाम या छद्म नाम से छाप दिया जाएगा, किंतु दस जनों के सामने माइक पर बोलने का और ही एक सुख है और उस सुख से वह वंचित रह गए। गाड़ी चली कि मानस हलदार ने शोक भरे स्वर में कहा, पैर पकड़ पकड़ कर ये लोग लाई क्यों थे? इनके लिए असली भरोसा तो ये कलाकार हैं। अनामिका देवी मुस्कुराकर बोली, इनका दोष क्या, जनगण जो चाहते हैं वही तो, जो केवल चाहते हैं उन्हें ही बुलाई साहित्य किस लिए, रिवाज और क्या, कार्यक्रम भी उतना ही लंबा, एक ही साथ ब्रह्मा विष्णु महेश इंद्र चंद्र वायु वरुण सबको बिठाना जरूरी है। एक ही उस तरह से सबका सर मोड़ेंगे, एक ही तलवार से गर्दन काटेंगे। उनकी इस उत्तेजना भी अनामिका देवी को मजा आ गया। मुस्कुराकर बोली, आह नए लोग हैं, इसी तरह तैयार होंगे ना। तैयार? इन सब बातों का जवाब देना बड़ा ही कठिन था। निहायती सौजन्य के नाते थोड़ी हामी भर देने से ही शायद उनके कानों तक फिर यह बात आएगी। वही नए की बेहद अवज्ञा करती हैं और इस आयोजन की कड़ी से कड़ी आलोचना। अनामिका देवी को यह मालूम है, जिस प्रसंग में उन्हें थोड़ी सी भी हामी भरने जैसी बात की, उसी प्रसंग का सारा दायित्व उन्हीं पर आ पड़ा। अमुक ने आकर अमुक की बात उन्हीं से कही। देखते देखते सावधान हो गई अनामिका देवी। अनामिका देवी इतनी उद्वेलित उत्तेजित कभी नहीं होती हैं। कुछ ही देर उन्होंने पहले कहा था, हमारी भूमिका ही तो दर्शक की है। महज बात नहीं थी। वह लगभग दर्शक का ही मन लेकर लिए जीवन को देखती थी। हो सकता है उनकी इन प्रकृति के गढ़ने के पीछे माँ की प्रकृति ने कुछ काम किया, अर्थात माँ की प्रकृति का दृष्टांत। अनामिका देवी की माँ सुवर्णलता बहुत अधिक आवेग प्रवण थी, बहुत अधिक स्पर्श कातर, छोटी सी बात से उद्वेलित हो जाती, थोड़े में ही उत्तेजित हो उठती। मतलब यह थोड़ा ही उनके लिए थोड़ा नहीं था।
दुनिया के और सारे लोग जिसे सहज ही सह ले सकते हैं, उसमें कुरूपता देखकर वे विचलित हो उठती थी। रुचिहीनता देखकर पीड़ित होती थी। आदमी की नीचता, क्षुद्रता, हीनता, दीनता मानो उन पर हथौड़े का प्रहार करती, इस चोट से चूर चूर हो जाती थी। अनामिका देवी की उम्र जब निहायत ही तरुण थी, तब माँ चल बसी। फिर भी उसी समय माँ की इस मूढ़ता पर दुख अनुभव करती। माँ की उस सदा उद्वेलित विदीर्ण होने वाली वित्त की और निहार कर करुणा आती और उन्हें समझ नहीं पाती कि माँ इन मामूली घटनाओं को इतना महत्व क्यों देती है। आगे चलकर समझी। आदमी के बारे में माँ का मूल्यबोध बहुत बड़ा ऊंचा था, इसलिए उन्होंने इतना दुख उठाया। उनकी माँ को दुनिया में बहुत अधिक आशा थी। मनुष्य नाम के जीव को वह मनुष्य शब्द की संज्ञा से मिलाना चाहती थी।